जय हिंद दोस्तों, सत्तर शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय dictation स्टार्ट। अंतर्राष्ट्रीय मंचों और व्यवहारिक अर्थों में किस कदर चीन का व्यवहार अलग होता है, यह किसी से छिपा नहीं है। इसका ताज़ा उदाहरण गुरुवार को इंडोनेशिया के बाली में चल रहे जी बीस देशों की बैठक के दौरान देखने को मिला। वहां भारत और चीन के विदेश मंत्री अलग से मिले और उन्होंने अपने सीमा विवाद को सुलझाने को लेकर बातचीत की। उस पर चीन ने जल्दी सभी लंबित मामलों को निपटा लेने का भरोसा दिलाया, मगर अगले ही दिन खुलासा हुआ कि चीन की सेना किस तरह लद्दाख क्षेत्र में अपने सैन्य साजो सामान जमा कर रही है। राडार पर यह भी दर्ज हुआ कि उसका एक लड़ाकू विमान भारतीय हवाई क्षेत्र के बहुत करीब से गुजरा। यह वही क्षेत्र है जहां दो साल पहले दोनों देशों के सैनिक गुत्थम गुत्था हुए थे। इस पर स्वाभाविक ही भारतीय सेना ने कड़ी आपत्ति दर्ज कराई है। इसके अलावा यह भी कि जब हमारे प्रधानमंत्री ने तिब्बती धर्मगुरु दलाई लामा के जन्मदिन पर शुभकामना देने पहुंचे तो उस पर भी चीन ने ऐतराज जताया। यह पहली बार नहीं है जब वह अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर तो सदस्यता दिखाते हुए भारत के साथ मधुर संबंध बनाने की इच्छा जाहिर करता है, पर असल में भारतीय ज़मीन पर कब्जा करने की अपनी नीति को विस्तार देता नज़र आता है। इस वक्त चीन की सेना पूर्वी लद्दाख क्षेत्र में भारतीय सीमा के निकट एस चार सौ रक्षा प्रणाली सहित अत्याधुनिक तकनीक वाले लड़ाकू जेट विमान और वायु रक्षा उपकरणों से जुड़े अभ्यास कर रही है। पहले वह वहां मिग श्रेणी के विमानों की तैनाती करता रहा है, मगर इस बार अधिक मारक क्षमता वाले लड़ाकू विमानों को तैनात किया गया है। बताया जा रहा है कि दो दर्जन से अधिक चीनी लड़ाकू विमान तैनात हैं। वह अपने दो हवाई क्षेत्रों होतान और गुनसा को अत्याधुनिक सैन्य साजो सामान से लैस कर रहा है। हालांकि पहले भी युद्धाभ्यास के नाम पर उसके सैनिक भारतीय क्षेत्र में प्रवेश कर डेरा डाल लेते रहे हैं और कड़ा ऐतराज जताने पर वापस लौट जाते रहे हैं। मगर पिछले दो सालों से जिस तरह वह भारतीय सीमा पर अपनी सशक्त मौजूदगी बनाता देखा जा रहा है, उसके इरादे साफ हैं। स्टॉप। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।